नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल IndoriYT पे। दोस्तों, हम इंतज़ार कर रहे थे कि फारलाइट के डेवलपर्स कब MKR की न्यू एबिलिटीज़ को रिवील करेंगे। तो उन्होंने अभी अभी ट्विटर पे एक पोस्ट डाला है जहां पर उन्होंने टेक्टिकल एबिलिटी, पैसिव एबिलिटी और अल्टीमेट एबिलिटी का शोकेस किया है। तो मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। तो दोस्तों, अल्टीमेट एबिलिटी आपको पता है, जो एक रूमर्स निकल के आया था, जो एबिलिटीज़ को देख के लग रहा था कि ये एबिलिटी सेम होने वाली वेलकेरी की। तो दोस्तों बिल्कुल MKR को farlight 84 का वेलकेरी बना दिया गया है। अल्टीमेट एबिलिटी में दोस्तों आपको एक जंपेड मिलता है जो कि आप और आपके टीममेट यूज़ कर सकते हैं हाई ग्राउंड लेने के लिए और जोन में जाने के लिए और किसी पे रश करने के लिए। टेक्टिकल एबिलिटी में दोस्तों आपको मिलता है वही जो आप रॉकेट यूज़ करते थे पहले, अल्टीमेट एबिलिटी में था, टेक्टिकल एबिलिटी में स्विच कर दिया गया है। और दोस्तों पैसिव एबिलिटी में यह है, जब आप एयर में रहेंगे, मिड एयर में रहेंगे, तब आप एनिमी टीम को लोकेट कर सकते हैं, उनको एक तरीके से स्कैन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ चेंजेस। एक तरीके से MKR को एक दोस्तों सपोर्टिव हीरो बना दिया गया है। पहले एक अटैकिंग हीरो था। मुझे ये एबिलिटीज़ भी काफ़ी पसंद आई है, बट मैं चाहता था कि ये सब एबिलिटी किसी नए हीरो में डाल दी जाए और उसे इंट्रोड्यूस किया जाए, ना कि ओल्ड हीरो को चेंज किया जाए। तो मेरे हिसाब से तो MKR को टोटली नर्फ किया है, बट नई एबिलिटी के हिसाब से ये एक नया MKR है। इसको आप अपने प्लेइंग स्टाइल के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। मेरे हिसाब से अब ये हीरो मेरे लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि मुझे जो ओल्ड MKR की एबिलिटीज़ जो मैं गेम में इन गेम उसको यूज़ करके मेरे एडवांटेज के लिए यूज़ करता था, वो अब कहीं ना कहीं छूट जाएगी। तो देखते हैं फ्यूचर में MKR को यूज़ करता हूँ या नहीं करता हूँ। नई एबिलिटी भी ठीक है, बट MKR अब एक टोटली न्यू हीरो बन चुका है। आपको दोस्तों ये एबिलिटीज़ कैसी लगी है और ओल्ड MKR के कंपैरिजन में आपके हिसाब से क्या लगता है, MKR को बफ मिला है या टोटली नर्फ मिला है, आप ये कमेंट सेक्शन में बताइए। मेरे हिसाब से मुझे MKR के चेंजेस बिल्कुल भी पसंद नहीं आए हैं, बट अगर देखा जाए पॉजिटिव साइड तो MKR को काफ़ी अच्छा कर दिया है। ए, एक तरीके से टूर्नामेंट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया कर दिया है। टूर्नामेंट के हिसाब से एक सपोर्टिंग एक हीरो ये आपका बन जाता है। तो अब देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है, जब खेलेंगे तो पता चलेगा कि MKR कितना बेनिफिशियल है। टेक्टिकल एबिलिटी अगर अच्छा डैमेज देता है तो मेरे हिसाब से MKR काफ़ी अच्छा होगा, बट फिर भी जो ओल्ड एबिलिटीज़ थी MKR का टेक्टिकल और पैसिव, वो किसी भी हीरो के कंपैरिजन में कई गुना अच्छी थी। देखते हैं अगर MKR की फ्यूचर में ये जो एबिलिटीज़ थी ओल्ड MKR की, अगर किसी नए हीरो को मिलती है तो मैं उस हीरो को मेन करना चाहूँगा, क्योंकि MKR की जो ओल्ड एबिलिटीज़ थी मुझे काफ़ी पसंद थी। आप लोगों का क्या कहना है दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। नया हीरो आप ये समझ सकते हैं कि फारलाइट की वेलकेरी <laughs> आ चुकी है MKR के फॉर्म में। तो दोस्तों यहीं पर ये वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।